हलो अचो लेट्स रीड दा कोस्टेन डीकलाइन इन दा पॉपुलेशन ओफ इंडिया नेटिफ फिशेज दू इंट्रोडाक्शन ओफ क्लारियाज गैरीपिनस इन रीवर जमुना कैन बी कैटेगोराइज़ बाई कैटेगोराइज एज सो क्या बोलाए कोस्टेन में कि इन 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 नेटिफ फिशेज जो है उनका पॉपुलेशन डिकलाइन हो चुक है किसके बज़े से ना इंट्रोड्यूस क्लारियाज गैरीपिनस इन रीवर जमुना जमुना में क्लारियाज गैरीपिनस उसको सतरीbyड च्थन थार्फ ऍटलेशन खूर्णटा क्या तो इन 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 स्टेम। इन इंटिकलाइ इन आर्पिस्चिस नग चिंध नेटिक एनट इन आर्पिस इन countryside इन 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 स्टिकलाईड में इन इनी इन इनटिफिश यूच ऩnor तो इसके वज़े से क्या हुआ इसके वज़े से इसके वज़े से नेटीव फिशेस का किसको इंट्रोड्यूस करने से कि क्लारियास गैरी पैनास को इंट्रोड्यूस करने से नेटीव फिश का डिकलाइन होदन लगा प्रोपुलेशन इसका कारण क्या है होएन एलियन जो यह क्या है जो इसा इसाए क्या बोला कि होएन इसको इंट्रोडिुस क्या यहह मुनारीवर में इसके लिए क्या होना native fish का population, population का कम होने लागा, तो क्या बोलते हैं, when alien species are introduced, they turn, they turn, क्या they turn out to be, turn out to be invasive, they turn out to be invasive and, invasive and are responsible for decline, are responsible, responsible for decline or extinction or extinction of indigenous species, so indigenous species को decline करने में क्या होता है, कि alien species जैसे example है, कि Claryus, Garrypinus को introduce करने से क्या native fish का population decline होने लागा, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते है, alien species, alien species, species, invasion, invasion, जिसके बज़ा से क्या जमुना रिवर में, क्या हुआ, जमुना रिवर में native fish का population decline होने लागा, तो हमारा जो right answer हो जाएगा, वो क्या है, हमारा जो right answer होगा, वो option 1, option A, not co-extinction, not habitat fragmentation, not over exploitation, so right answer is option A, I hope you understand it well, waste of luck.